Hello guys, welcome back to our channel that is CAREER WAVE। मेरा नाम सत्येंद्र पाठक और आज हम लोग इकट्ठा हुए हैं कुछ चीजों को डिस्कस करने के लिए। For example, there were severals of the comments in the video section like कि नेक्स्ट COMMON CADRE VACANCY या ATC VACANCY कब आएगी, आएगी भी कि नहीं आएगी। तो ऑफकोर्स उस पर लेकर के हमने सोचा क्यों ना एक छोटा सा वीडियो बना दें, क्योंकि मोस्टली रेपिटेटिव क्वेश्चन जो थे वो यही थे। और एक रेपिटेटिव क्वेश्चन था कि मेरा पेपर ठीक नहीं हुआ है, मैं लगभग 89, 91, 92 ऐसे करके कहीं ना कहीं बाउंड्री पे मैं हूं, क्या करूं समझ में नहीं आ रहा, बहुत फ्रस्ट्रेट, बहुत घबराया हूं। तो दोनों को हम लोग चर्चा करते हैं। पहली चीज तो यह है वैकेंसी को लेकर के, तो ध्यान रखें कि नई वैकेंसी का कोई भी ऑफिशियल डेटा कहीं भी नहीं है और न रहता है कभी भी, किसी बार भी। अभी आप देखोगे डायरेक्टली अचानक से आएगा, दो महीने बाद आपका पेपर रहता है, कुछ इस तरीके से रहता है, कोई ऑफिशियल डेटा कहीं देखने को नहीं मिलती। लेकिन जिस हिसाब से एविएशन सेक्टर का ग्रोथ देखने को मिल रहा है कि 248 के आसपास में एयरपोर्ट्स इनॉग्रेट होने हैं जल्द ही, मतलब बनने हैं दो साल में, तो जाहिर सी बात है अपकमिंग समय में जैसे जैसे एयरपोर्ट्स एक एक दो दो बढ़ते जा रहे हैं, हर एयरपोर्ट पे कहीं ना कहीं ATCs की रिक्वायरमेंट बढ़ती जा रही है। एट द मोमेंट अगर आप देखेंगे, जो हम लोगों ने कुछ दिन पहले ही एक हमने आपको कटिंग भी न्यूज़पेपर की शेयर करी थी जो टेलीग्राम चैनल पे होगा, तो उसमें भी जाकर के आप देखोगे तो उसमें भी यही सारी चीज़ें मेंशन थी कि किस किस सेक्शन में किस किस तरीके से वैकेंसीज इनलार्ज करी जाएंगी और कैसे कैसे उनको रिक्रूट किया जाएगा। तो उन्हीं के मद्देनजर क्या है कि अभी हमारे पास में जो डेटा, मतलब वैसे तो कोई ऑफिशियल डेटा नहीं है तो इस पर बहुत ज़्यादा रिलाई नहीं किया सकता, लेकिन ऑलमोस्ट जितने भी लोगों से बात हुई उनसे यही आइडिया लग पाया कि नेक्स्ट वैकेंसी एक्सपेक्टेड है। बहुत ज़्यादा पोस्ट नहीं, लेकिन लगभग एक सौ सौ के, एक सौ सोलह के आसपास पहले थे, जो कि 200 शायद और बढ़ेंगे, यानी 310 320 के आसपास वैकेंसी देखने को मिल सकती है 2024 में। COMMON CADRE को लेकर के जो बात है, COMMON CADRE की भी वैकेंसी इसी साल देखने को मिल सकती है। बस उसमें दुविधा की बात यह है कि मे बी कुछ सेगमेंट्स ऐसे हैं जो कि कैटेगरी वाइज रिलीज करें उसमें, ना कि एक साथ एज ए बल्क या एज ए चंक रिलीज हो, तो वो थोड़ा सा डाउट है। अदरवाइज में दोनों की वैकेंसी संभावित है ही है इस साल, और जाहिर सी बात है नीड भी उनकी है। पर यह कोई ऑफिशियल डेटा नहीं है, जब तक कोई पुख्ता या थोड़ा बहुत भी ऐसा कुछ ऐसा ट्रस्टवर्दी न्यूज़ नहीं आया था जिस पे हम रिलाई कर सकें पूरे तरीके से, तब तक हमने बैच ना स्टार्ट करने का फैसला लिया। नहीं, हमने सोचा था कि फेब तक स्टार्ट करें, तब तक कोई बढ़िया सॉलिड न्यूज़ होगा, लेकिन आप लोग के पास से बहुत सारे मैसेज आए तो उसको देख करके हमने ये फैसला किया। नेक्स्ट थिंग, जहां तक उम्मीद है कि जुलाई के आसपास में दोनों वैकेंसीज देखने को मिल सकती हैं, दोनों में से कोई एक तो पहले ही उम्मीद है, उम्मीद तय मतलब हो सकता है थोड़ा सा एक आध महीने पहले या एक आध महीने बाद, बस इतना सा अंतर हो सकता है, लेकिन वैकेंसी दोनों आनी लगभग लगभग तय मानी जा रही है। तो उसके बिहाफ पे क्या है, मैं आपको सलाह दूंगा कि पढ़ाई करते रहें, और अगर मान लीजिए आप बैचेज में हैं तो आपके बैचेज में आप कंटिन्यू रखें। अगर आप बैचेज में नहीं हैं, इन that case आप क्या कर सकते हैं, इन that case आप अगर मान लीजिए हमसे, जैसे हमारे पास कॉल्स आ रहे हैं कि सर बैच स्टार्ट कर दीजिए, हमको अभी से पढ़ना है, तो मुझे पता है ये आउट ऑफ इमोशन है कि वो रहता है कि तुरंत तुरंत एग्जाम दिया और लगभग लगभग सब कुछ एक्सपेक्टेड था, जरा सी बात से जरा सी चूक से आप नहीं हो पाए तो एक अंदर से रहता ना उबार कि बस तुरंत करूंगा। तो मैं चाहता हूं कि अगर थोड़ा सा बैच हम डिले से स्टार्ट करेंगे तो आप उस इमोशनल ट्रॉमा से बाहर आएंगे, तो एक जेन्युइन डिसीजन आप ले पाएंगे वेदर it is needed और नॉट।
सेकेंड थिंग ये है कि हम लोग बैचेस क्योंकि लेट से शुरू कर रहे हैं, लेकिन अगर मान लीजिए डेस्परेशन में आप शुरू करना ही चाह रहे हैं, इन दैट केस अपने जो बैचेस जो पहले से हैं वहाँ पे, यानी नवंबर बैचेस दोनों, यानी स्कोरर के और सुपर फिफ्टी के, <clears throat> उन दोनों में से कोई भी बैच आप अपनी स्वेच्छा अनुसार आप उसे ले सकते हैं। और जैसे भी बैच लॉन्च होगी, जब भी बैच लॉन्च होगी तो आपको उसमें कन्वर्ट कर दिया जाएगा, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं। सेकेंडली क्या है कि जब तक कोई ऑफिशियल डेटा ना आ जाए तब तक कोई भी हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ नहीं कह सकता, क्योंकि कितनी भी जानकारी हो वैकेंसीज टल जाया करती हैं, एक आध दो महीने तो हर बार देखे टली है। तो इसमें एक होता ना कि कंफर्म प्रेडिक्शन लगाना संभव नहीं होता, क्योंकि एक बार अगर गलती से भी हमने बोल दिया कहीं तो जिम्मेदारी पूरी अपनी तरफ आती है, ऐसा लगता है पूरा एविएशन हम ही चला रहे हैं। <laughs> तो ऐसा कुछ भी नहीं है। एविएशन सेक्टर एक अपने आप में सेल्फ इंडिपेंडेंट स्वायत्त संस्था है जिसको आप कह सकते हो, और बहुत बेहतरीन तरीके से काम करता है। हर चीज़ आपने देखा ही है कि बहुत बेहतरीन तरीके से एक एक चीज़ को कैसे कैसे मैनेज कर रहा है। बहुत सारे छोटे उपक्रम भी उसके अंतर्गत आते हैं जो कि आपने देखा है, उसके भी लिंक हमने शेयर कर रखे हैं टेलीग्राम चैनल पे। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि जो भी वैकेंसीज अपकमिंग हैं उसको लेकर के एक प्रेडिक्शन है जो कि उम्मीदतया जुलाई तक होगी। और आपने देखा होगा कि मोस्टली जब तक हमने जब से शुरुआत करी, यानी कि अपना चैनल स्टार्ट ही हुआ था प्रेडिक्शन से, और मुझे याद है कि लगभग 6 जनवरी या 8 जनवरी के आसपास हमने पोस्ट आपको डाला था कि एग्जाम होना है, 2021 की बात मैं बता रहा हूँ, और वो 25 मार्च को होगा। और उसके बाद से मैंने देखा कि लगातार आप लोग की ट्रस्ट बनी रही, तो हम लोगों ने बैक टू बैक करीब चार बैचेस चलाए और हर बार की प्रेडिक्शन आपने देखा होगा सही गई है। हाँ, एक दो महीने का मैं मानता हूँ कि डिले रहा है, लेकिन हर बार वही रहा है। तो इस बार भी संभावना है, ऑल दो कभी भी कोई गारंटी नहीं ले सकता, इसलिए थोड़ा सतर्क होकर, थोड़ा समझबूझ करके, एनालिटिकल होकर के ही कोई फैसले लें। इसके बाद सबसे खास बात जो मैं आपको बता रहा हूं वो उस पर ध्यान सुनिएगा, क्या चीज है खास बात। देखो, पहली चीज तो ये है कि अपने पास में कई सारी पीएसयूज में वैकेंसीज आई हैं, यानी अपने पीएसयूज में कुछ वैकेंसीज, कुछ पीएसयूज में वैकेंसीज आई हैं। कौन कौन सी आई हैं? जैसे फॉर एग्जांपल एनपीसीआईएल में है, जीआईसी में है, और उसके बाद में आप देखोगे, आ, मैं अभी थोड़ी देर पहले ही देख रहा था, कई सारी वैकेंसीज हैं। एक बार थोड़ा सा उस पर मैं कहूँगा आपसे रिसर्च करिएगा। और एक पीएसयू की लिस्ट हमने आपको शेयर करी हुई है टेलीग्राम के मेन चैनल पे, उसमें जाइए, कैरियर का सीधा लिंक दिया हुआ है, मैंने उतना भी काम आपके लिए कर दिया है। बस आपको करना क्या है कि अभी फिलहाल क्योंकि तीन महीनों में एक्सपेक्टेड वैकेंसी ज़्यादा हैं, उम्मीद है कि हज़ारों की संख्या में रहेंगी और सभी में लगभग लगभग कुछ ना कुछ देखने को मिलेंगी। तो एक एक, एक बार आप ट्राई करते रहिए, क्योंकि पीएसयूज में एक बच्चा कोई भी क्या भरेगा, तीन में भरेगा, चार में अप्लाई करेगा, क्योंकि फॉर्म थोड़े महंगे होते हैं। तो इसमें उम्मीद ये रहता है कि कई में कोई फॉर्म ज़्यादातर पढ़ते ही नहीं है, जब एक आदमी आता है तो वैकेंसी में फॉर्म पढ़ते हैं, लेकिन ऐसे में नहीं पढ़ते। दूसरी बात यह है कि अगर आप कोई फॉर्म भरें तो उसके लिए लगातार आपको वॉच करना पड़ता है वेबसाइट को, क्योंकि अचानक से डेटा आता है। आपने aai atc देखा ही है, क्योंकि इसमें सेवरल्स ऑफ स्टूडेंट भर रहे हैं फॉर्म, हर बहुत सारे यूट्यूब पे चैनल बन गए क्योंकि लगातार बैक टू बैक तीन एग्जाम्स हो गए। तो इसलिए क्या है कि इसका अपडेट आपको तुरंत त्वरित रूप से मिल जाता है। बाकी पीएसयूज का त्वरित रूप से क्योंकि इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाती तो कई बार छूट जाता है पेपर। पेपर देने के बाद रिजल्ट नहीं पता चला, अचानक से जिस दिन रिजल्ट आया उसी के दो दिन बाद, तीन दिन बाद, दस दिन बाद ऐसे करके डीवी या कुछ रहता है, या किसी किसी में इंटरव्यू रहता है तो उसमें भी दिक्कत हो जाती है। तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि उसमें जाएं, करियर सेक्शन में आपको जो भी बेटर लगे उसको भरें।
ठीक है। और एन आई सी एल में भी वैकेंसी है, नेशनल इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन लिमिटेड में। डी ट्रिपल एस बी में भी वैकेंसीज देखने को मिलेंगी। ए सी आई ओ ग्रेड टू जो आया है उसमें अगर आप I T से हैं तो उसमें भी आपने देखा होगा कि पोस्ट काफ़ी हैं, वैकेंसीज हैं। तो मतलब ये है कि वैकेंसीज का सिलसिला शुरू है और तीन महीनों में पी एस यूज़ को अपने कदम पे लाने की तैयारी चल रही है। तो तीन महीनों में बहुत सारे वैकेंसीज जो खाली हैं वो सरकार धीरे धीरे करके उनको ग्रीवेंस देगी, मतलब उनको भरने की कोशिश करेगी, यानी उनको मनोनीत करेगी कि आप अपना मनोनीत क्या कहेंगे उसको, यानी एक्सेप्ट कर रही है प्रपोजल को कि हाँ आप एक्स्ट्रा हायर कर सकते हैं एज पर द नीड। तो जितनी भी प्रॉफिट मेकिंग पी एस यूज़ हैं उसमें तो वैकेंसीज तत्काल में आएंगी, और जितनी भी कुछ लॉस मेकिंग भी कम पी एस यूज़ रहीं उनमें करीब हमको लग रहा चौदह पंद्रह के आसपास, तो उनमें थोड़ा सा हो सकता है डिले देखने को मिलेगा रिक्रूटमेंट में, बाकी इन सब में फटाफट से आने वाली है। तो थोड़ा सा आप अगर नज़र बना के रखेंगे तो आपको दिखेगी। करीब सात आठ पी एस यूज़ की वैकेंसीज तो हमने देखा सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पे भी लिस्टेड है, तो एक बार जाके देखिए उसमें, है ना, तो वहाँ से भी आप देख करके आइडिया ले सकते हैं। अगर आप फिजिक्स से मास्टरेट हैं तो डी ट्रिपल एस बी में पी जी टी, यूपी में पी जी टी, उत्तराखंड में पी जी टी, पी जी टी, ऐसे करके स्टेट पी जी टीज़ में कई सारी पोस्ट निकलने वाली हैं। और कई सारी क्या फिजिक्स है तो किसी में आठ, किसी में नौ, किसी में दस, किसी में चौदह, किसी में बीस, मैक्सिमम बीस तक रहता है अगर सब्जेक्ट वाइज वैकेंसी देखेंगे फिजिक्स के लिए खास करके। मैथमेटिक्स के लिए दो तीन चार ऐसे करके इस बार देखने को मिलेंगे हर एक सेगमेंट में, हर एक वैकेंसीज में जो भी पीजीटी की आएंगी। और सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगा कंप्यूटर साइंस, बायोलॉजी और पॉलिटिकल साइंस, है ना, मतलब आर्ट्स के सेक्शन और बायो के सेक्शन में आपको ज़्यादा वैकेंसीज देखने को मिलेंगी। तो आप लोग तो खैर ज़्यादातर टेक्निकल फील्ड से होंगे, यानी फिजिक्स से होंगे, ऐसा कुछ करके होंगे, तो आप भर सकते हैं। दूसरी सबसे खास वैकेंसी जो हमने आपको बताई थी सी एस I R की। सी एस I R में आपने देखा होगा कि वैकेंसी लगभग पाँच सौ के आसपास में है। सेक्शन ऑफिसर और असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर का है, केस सेक्शन ऑफिसर, और उसमें भी वैकेंसी अच्छी खासी है, स्टाइपेंड भी मतलब रिम्यूनरेशन भी बहुत बढ़िया है। ग्रुप वन का, ग्रुप ए का जॉब है, स्केल वन, तो आप देख सकते हो कि काफ़ी बढ़िया अपॉर्चुनिटी है। और लगभग आपके सामने खड़े होकर छः सात वैकेंसीज हमने नाम गिनाए, लेकिन आप एक बार थोड़ा सर्च करोगे, मैं अपना हैंडसेट शायद बाहर छोड़ दिया हूँ तो उसके लिए सॉरी, लेकिन ये है कि वैकेंसीज हैं, आप एक बार लिस्ट जरूर देखिएगा। एक बार सरकारी रिजल्ट ऐसे विजिट करिए, सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम, उसमें भी आप अपकमिंग वैकेंसीज में जो दिया हुआ है लिस्टिंग, उसी में थोड़ा सा एक बार व्यू मोर करके देखिएगा तो आपको करीब सात आठ पी एस यूज़ के मिनी रत्ना ग्रेड टू के लगभग वैकेंसीज देखने को तुरंत तत्काल में मिलेंगी। एक बार जाइए, उसको चेक करिए, एनालाइज करिए, नोटिफिकेशन कायदे से पढ़िए। अगर कोई सेगमेंट नहीं समझ में आता है तो इन दैट सेक्शन, यानी इसी वीडियो के, जस्ट अ सेकेंड, इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में आइएगा, इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में उसको पोस्ट करिएगा कि सर ये वाली वैकेंसी का नोटिफिकेशन का ये सेक्शन नहीं समझ में आया। दूसरा मैं बता दूं, जो हमने अभी आपको कुछ दिन पहले एक वैकेंसी के बारे में अपडेट किया था कि जो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया है, तो उस ध्यान रखिएगा वो केवल नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के स्टेट्स के लिए है, उसमें स्ट्रिक्टली मेंशन है आगे जाकर के, जो कि हमने भी नहीं देखा था। जब आपके साथ डिटेल में डिस्कस कर रहे थे तो हमारी नज़र उस पर पड़ी, इसीलिए हमने उसमें थंबनेल में भी नीचे लिख दिया है, ऊपर जो वैकेंसी है उसी के नीचे जस्ट देखोगे लिखा है फॉर नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स। तो वही केवल छह राज्य आगे के जो हैं उन्हीं को ही चांस है उसमें फॉर्म भरने का। तो अगर आपने गलती से फॉर्म भर दिया तो कोई बात नहीं, अगर नहीं भरा है तो मत भरिएगा, क्योंकि उसमें शायद आप एलिजिबल नहीं होंगे, केवल नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के बच्चे ही एलिजिबल उसमें रहेंगे, उन्हीं के लिए ही वो वैकेंसीज हैं, ठीक है। अगर आपको डाउट हो तो आप जाइएगा उसमें नीचे और जनरल इंस्ट्रक्शंस में शायद पहला या दूसरा पॉइंट ही है, तो देखिएगा, या फिर पिछला वीडियो देख लीजिएगा जो हमने बताया था, तो उसमें भी आप देख पाएंगे। कुल मिला जुला के संक्षेप में बात यह है कि जहां भी हैं, जैसे भी हैं, आप इस एग्जाम से हताश हैं, निराश हैं, होपलेस हैं, जैसा भी आपको फील हो रहा है, परेशान होने की बात नहीं है। बहुत जल्द ही आपके पास में पी एस यू सिविल्स हैं, प्लस इसके बाद में ATC और COMMON CADRE की भी एक अच्छी परसेंटेज ऑफ चांस है कि आएंगे, और परसेंटेज मतलब बढ़िया चांस है। तो आप उसके लिए भी अब बैठ करके इंतजार करने से अच्छा है कुछ एग्जाम्स देते रहें, जिसमें अगर आपने A C I O grade, grade B का आपने अगर फॉर्म भरा होगा, आई बी ए सी आई ओ का जो पिछला वाला था उसका ही अगर फॉर्म भरा हो फेब में पेपर है, तब तक तो आप उसी में बिजी होंगे। नहीं भरा है, एफ कैट भरा है, तो एफ कैट में हमारे साथ आप बिजी होने वाले हैं कुछ दिन में, हमारे साथ में ही बने रहेंगे। और अगर एफ कैट में भी बताएं, एयर ट्रैफिक कंट्रोलर की कुछ जॉब होती है जिसको हम लोग टारगेट करके चलने की कोशिश कर रहे हैं इस बार, ठीक है। और दूसरी बात मैं आपको बताऊं कि इसके अलावा भी कितनी सारी वैकेंसीज हैं, तो उसको भी थोड़ा सा नज़र डालिए, जो आपको बेटर लगे उसमें अप्लाई करिए और कम से कम तीन चार वैकेंसीज को टारगेट करिएगा। क्यों? क्योंकि सब में नॉन टेक बेस पे ही है, कुछ विशेष खास अंतर नहीं दिख रहा है, सब लगभग लगभग नॉन टेक ही हैं। बस एक आध टॉपिक किसी में डिसीजन मेकिंग एक्स्ट्रा आ गया, किसी में एथिक्स एक्स्ट्रा आ गया, इस टाइप से हैं, तो हमें लगता है उसमें ज़्यादा आपको मेहनत करनी पड़ेगी, बड़े आराम से आप उसको टैकल कर सकते हैं। कोई अगर इस ट्रेड स्पेसिफिक, डिसिप्लिन स्पेसिफिक हो तो उसमें सतर्क रहें, क्योंकि ATC में आपने फिजिक्स और मैथ्स पे अच्छा काम किया है तो उससे रिलेटेड अगर कोई एग्जाम होगा शायद आप बेहतर कर पाएँ। इसके अलावा कुछ होगा तो शायद उसी एग्जाम को केवल टारगेट करेंगे तभी काम बन पाएगा, अदरवाइज चार नाव में चढ़ने की बजाय आप एक पे अगर फोकस करें तो ज़्यादा बेटर है। तो that was all for today. मुझे लगता है कि एक सेशन थोड़ा सा इन्फॉर्मेटिव रही होगी, और बाकी एक बार ज़रूर जो वैकेंसी की हमने चेकलिस्ट डाली है करियर सेक्शन वाला, उसको ज़रूर देखिएगा। काफ़ी मेहनत लगता है कि एक एक वेबसाइट को खोल करके उसके करियर सेक्शन का लिंक उठा करके फिर पेस्ट करना, फिर अभी कुछ में अपडेट नहीं थे तो उसको अपडेट करना पड़ा, तो ऐसे में भी मतलब समय तो काफ़ी लग जाता है, और मुझे नहीं लगता कि कहीं भी प्लेटफॉर्म पे, किसी भी प्लेटफॉर्म पे आपको वो पीडीएफ ऐसे कहीं मिलने वाली है। तो काफ़ी मेहनत लगा उसमें, करीब ढाई सौ के आसपास कंपनीज हैं, सारी वेबसाइट विजिट करने में टाइम लग गया, समय लग गया। हालांकि हमने कमिटमेंट तो बड़ी जल्दी करी थी, कर दी थी, लेकिन आप लोग के बहुत सारे कॉल्स आ रहे थे तो उसके चक्कर में थोड़ा डिले देखने को मिला, उसके लिए extremely sorry. Plus F CAT में अगर आपने फॉर्म भरा है तो कोशिश करिएगा अपने से जुड़ने का, हम लोगों से जुड़ने का। हम लोग जल्दी उसको शुरू करने वाले हैं, आपको पता ही होगा पंद्रह जनवरी से हम लोग प्लान बना के चल रहे हैं, तो उसमें एकदम रिगरस तरीके से मेहनत करेंगे और नो डाउट बहुत आराम से रिटर्न निकलता है। मेन राउंड होता है एसएसबी का, उसमें भी हम थोड़ा सा गाइड आपको करेंगे कि कैसे कैसे क्या क्या करना है, जितनी सुविधा हम यहाँ से दे पाएंगे। बाकी ऑफलाइन की इंस्टीट्यूट के जो बच्चे हैं वो तो कहीं ना कहीं रेफर तो करना ही पड़ेगा, तो वो करेंगे। बाकी हम आपको भी उनकी जानकारी देंगे कि इस तरीके से आप क्या क्या चीज़ें करें। Next thing but not the least, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुद पे होप रखिए। लोगों की उम्मीदें आपसे हैं तो उससे ज़्यादा उम्मीदें आपकी खुद से हैं, खुद के हैप्पीनेस से हैं। तो दूसरों की अपेक्षाओं और आकांक्षाओं के चलते अपने आप को विक्टिम मत बनाइए, अपने आप को स्वतंत्र रखिए। अभी आपके पास एज है, समय है अगर, थोड़ी सी कोशिश करिए, छः महीने और दीजिए, छः महीने में काफ़ी कुछ आपको देखने को मिल सकता है। काफ़ी सारी वैकेंसीज़ हैं, काफ़ी उठापटक भी आपको देखने को मिलेगी वैकेंसीज़ में और साथ साथ में पॉलिटिकल इंस्टांसेस में, क्योंकि आप देख रहे होंगे एट द मोमेंट कि चुनाव आने वाले हैं, कुछ फैसले आपको दिख रहे होंगे आपके आसपास। तो ऐसे टाइम पे थोड़ा सा होप रखना, थोड़ी जानकारी रखना, थोड़ा चीज़ों को लेके अपडेट रहना आपको ज़्यादा जिम्मेदार नागरिक बनाएगा, सिटीजन बनाएगा। तो उसको लेके आसपास में अपडेट भी कर सकते हैं। जो चीज़ अच्छी है उसके बारे में अफवाह फैल रही है उसको आप सपोर्ट कर सकते हैं। जो चीज़ गड़बड़ है उसके लिए एक स्टैंड ले सकते हैं। स्टैंड नहीं भी ले पा रहे हैं तो कम से कम लोगों को बता सकते हैं कि यहाँ स्टैंड वो ले सकें। तो एट द मोमेंट कोशिश करिए, जैसा भी हो पॉजिटिव रहिए, हेल्दी रहिए, मुस्कुराते रहिए, हंसते रहिए, अपने आसपास को लो, के लोगों के लिए स्टैंड लेना सीखिए, उनके उनको भी थोड़ी सी ढांढस दीजिए, थोड़ी सी उम्मीद दीजिए, क्योंकि ज़िंदगी दिखने में आसान है लेकिन है बहुत जटिल। देखते में देखने में लगेगा हर कोई मुस्कुरा रहा है, लेकिन वो किस पेन से गुजर रहा होगा, क्या कर रहा होगा, शायद आप कभी नहीं जान पाएंगे। और जब आप जानेंगे तो आप समझ चौकन्ने रह जाएंगे कि क्या क्या मुसीबतें कौन कौन झेल रहा है। तो इसीलिए कोशिश करिए कि कोई भी व्यक्ति मुस्कुरा रहा हो, दुखी हो, कैसा भी हो, आपका नज़रिया उसके प्रति अच्छा हो। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। All the best, bye bye.